हाई गाईस वेलकम बैक तो मैं यूटूब चानल थमनेल और टाइटल देखे आपको पाता चल गए होगा कि वीडियो का टॉपिक क्या है तो आज मैं आप लोग के साथ शेर करने वानी हूँ तो इस वीडियो में जो भी मैं प्रोड़क्स यूज कर रही हूँ उसका नीचे डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक देए दोंगी सारी प्रोड़क्स अफॉर्ड़ेबल है तो स्टेप बेस्टेप में आप लोग को स्किन के रूटीन शेर करोंगी तो वीडियो स्टार्ट कर करने से पहले मेरी चानल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को हिट करो ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे फॉर फेस्वाश आम यूजिंग चारमीज विटामिन सी तो यहां पर मैं आच्छे से मसाज करके फेस्वाश कर रही हूं तो इस फेस्वाश क को यूज करने से अगर आपकी स्किन पर अगने कॉसिंग बैक्टेरिया है तो रिमो हो जाती है और यह स्किन को भी हैड्रेट करता है कि अप्टर फेस्वाश फेस्वाश फॉर्स क्रब आम यूजिंग हिमालाय अप्रिकोड स्क्रब थोड़ा सामन्ट ले रही हूं तो स्क्रब को अपनी नुज एरिया पर और स्किन एरिया पर अप्ले करना है क्योंकि वहां पर ब्लैक इट्स और वाइट इट्स होते हैं तो जेंट्ली मासाज करना है फर टू-3 मिनिट्स तो स्क्रब को डेली बेसिस पर यूज नहीं करना है आपको वीकली ट्वाइस और त्राइस यूज करना है खब धूज करना है कर दोनर आम उसे दाबर गुलाबरी रोज़ वाटर कर दो मॉस्टराजर के लिए मैं यहां पर बयोटिक का बयो मॉर्निंग नेक्टर यूज कर रही हूं यह काफी अच्छा मॉस्टराजर है इस मॉस्टराजर में SPF भी है आप लोगों को अलग से संस्क्रीन यूज करने के भी सरुरत नहीं है बहुत ही अच्छा मॉस्टराजर है तो इवन लिए अपनी फेस पर स्प्रेड करो और टोंट फगेट यूर नेक्टी एरिया कि अच्छा में लिए अच्छा में लिए यहां पर यूज कर रही हमालाय का लिप पंप आज की वीडियो में इतना ही था गैस अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगए तो फ्रेंड्स और फैमिले के साथ शेर करो और मेरी आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए मेरी चानल को सब्सक्राइब करो